गुड मॉर्णिंग इस्टुडेंट आज का प्रश्ण है नमक और पानी की घोल में 5% नमक है अगर 20 लीटर पानी वास्प हो जाता है तो नमक 15% बन जाता है तो हमें प्रारंभिक घोल की मात्रा क्या होगी इस बात का पता करना है तो भाई कोई घोल है कोई लिक्टुड है नमक और पानी का मतलब कोई जो इमांट है आपका वो क्या है मतलब यह गोल इसको हम गोल से करें इसको हम गोल कह रहे है ठीक है वो किसका मिक्सर है नमक और पानी का ठीक है नमक और पानी का है तो हम करें जो घोल है उसका 5% नमक है जो घोल है आपका जो घोल है उसका 5% क्या है नमक है तो इस में नमक है जब पानि वास्पित हो गया थो नमक तो वही रहेगा आप इसिसमें नमक है यह फिर पानि यहां तकी मात्रा लेकिन पर्शेंटेज इसका इंप्रिज हो जाएगा यहां पर यह ही 15 हो जाएगा लेकिन मात्रा समाल नहीं कि एक पांच पर्शेंट है अब उस घोल में मैंने क्या कर गिया 20 लीटर पानी निकाल दिया अपने आप चला गया उड़ गया तो हमारे उसकी पर्षेंटेज बढ़ जाएगी नहीं तो नमक कितना हो जाएगा फंद्रा पर्षेंट हो जाएगा प्लियर बाद अब इसको सॉल कर लो एक कितना हो जाएगा अब इसको इधर ले रहा है तो क्या हो जाएगा कितना हो जाएगा टू एकवर टू सिक्स्टी एकवर टू कितना हो जाएगा आपका थार्टी लिटर हो जाएगा नहीं प्लियर थैंक यू जैन प्लीज लाइग शेयर एंड सब्स्ट्राइग टू ओके गईज